जय हिंद। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा अपने पठित खंडकाव्य के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दीजिए। ज्योति जवाहर खंड काव्य का कथानक संक्षेप में लिखिए या ज्योति जवाहर खंड काव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू का चरित्र चित्रण कीजिए। आज के वीडियो में यही बताऊंगा कि ज्योति जवाहर खंड काव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू का चरित्र चित्रण कैसे लिखे, एकदम सरल तरीके से बताऊंगा। ये तीन नंबर का पूछा जाता है और वीडियो के आखिरी में बताऊंगा कि ये किस किस जिले से ज्योति जवाहर खंडकाव्य किस किस जिले में आता है। चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले ये प्रश्न नंबर बारहवां है, तो आप लोग ऐसे लिखेंगे प्रश्नोत्तर दस का पेपर है, देख लो ऐसे ही आता है पेपर सेम।
ये कक्षा बारह।
आप लोग जो बताइएगा मैं इस पर सभी मैं टॉपिक पर वीडियो बना दूंगा, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और देख लीजिए यहाँ पर जैसे प्रश्न नंबर आठ बारहवां है तो प्रश्न नंबर बारहवां तो लिखेंगे प्रश्नोत्तर संख्या बारह का खा, यहाँ पर ऐसे लिखेंगे काले पेन से या फिर स्केच से काले, और एग्जाम में काले और नीले ही पेन का यूज करें। उसके बाद में उत्तर नंबर बारह का खा ऐसे दूर दूर लिखेंगे। मैं यहाँ पर सटीक से लिख दिया हूँ, लेकिन आप लोग दूर दूर लिखें, वो काफ़ी ज़्यादा चौड़ी होती है, तो इसी प्रकार से लिखेंगे। उसके बाद में एकदम मेन पॉइंट बताऊंगा, ज़्यादा नहीं बताऊंगा, इससे आप लोगों का टाइम बचेगा और अच्छे नंबर भी मिलेंगे, एक भी नंबर नहीं टीचर काटेंगे। तो उत्तर नंबर बारहवां, अब यहाँ पर ज्योति जवाहर खंड काव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू के चित्रण चरित्र चित्रण इस प्रकार देवी प्रसाद शुक्ल या राही जी ने ज्योति जवाहर नामक खंड काव्य का वर्णन किया है।
चरित्र।
आप लोग इतना याद कर लें, केवल इतना ही याद करें। उसके बाद में ये जो मेन टॉपिक हैं इन पर मतलब हेडिंग है, ये मेन हेडिंग सभी याद कर लें और उसके बीच में आप लोग थोड़ा बहुत अपने से बनाकर लिख देंगे, एक भी नंबर नहीं कटेगा। केवल आपको हेडिंग आना जरूरी ही जरूरी है, हेडिंग मालूम ही मालूम जरूरी होना चाहिए। इस प्रकार से आपको यहाँ पर लिख दें, मतलब ज्योति जवाहर खंड काव्य के आधार पर जवाहरलाल नेहरू जी की का चरित्र चित्रण इस प्रकार देवी प्रसाद शुक्ल या राही जी ने ज्योति जवाहर खंड काव्य मतलब नामक खंड काव्य का वर्णन किया। इस प्रकार से लिखेंगे। उसके बाद में आप हेडिंग डालेंगे काले पेन से। हेडिंग, पहली हेडिंग पड़ेगी अलौकिक पुरुष। कौन सी हेडिंग पड़ेगी? अलौकिक पुरुष। कवि ने जवाहरलाल नेहरू के व्यक्तित्व में अलौकिकता का वर्णन किया है, वह दिव्य तत्वों से निर्मित अलौकिक पुरुष है। इस प्रकार से लिखेंगे अलौकिक पुरुष में यह पहली हेडिंग हो गई। और दूसरी हेडिंग है राष्ट्रीय भावों के प्रेरक, मतलब जवाहरलाल नेहरू जो थे वो राष्ट्रीय भावों के प्रेरक थे। ये दूसरी हेडिंग है, पहली अलौकिक पुरुष और दूसरी है राष्ट्रीय भावों के प्रेरक। इसमें क्या लिखना है? जवाहरलाल नेहरू, उसमें जो विद्या में या आपके किताब में दिया है वो बहुत सारा ज़्यादा दिया है, मैं उसमें शॉर्ट का लिखा हूँ, जो मेन है वही मैं लिखकर आपको बता रहा हूँ।
राष्ट्रीय भावों के प्रेरक जवाहरलाल नेहरू का व्यक्तित्व भारतीयों को राष्ट्रीय भावनाओं की प्रेरणा देने वाला है। उनके व्यक्तित्व में अशोक जी की युद्ध विरक्त, बुद्ध की करुणा, महावीर की अहिंसा, प्रताप का मतलब जो महाराणा प्रताप थे का स्वाभिमान और आज लोगों की झलक दिखाई पड़ती है। मतलब जवाहरलाल नेहरू में आपको राष्ट्रीय भाव में क्या, भावों के प्रेरक में क्या लिखना है, मतलब ये अशोक के युद्ध विरक्त, बुद्ध की करुणा, महावीर की अहिंसा, प्रताप का स्वाभिमान और छत्रपति शिवाजी की मतलब जो वीरता, इस प्रकार से आपको लिखना है राष्ट्रीय भावों के प्रेरक में। और अगली हेडिंग है आपको क्या लिखना है, अगली हेडिंग है दृढ़ पुरुष। अगली हेडिंग है दृढ़ पुरुष। तीसरी, नायक जवाहरलाल नेहरू में कठिनाइयों में धैर्य धारण करने की अद्भुत क्षमता है। वे ऊपर से सैनिक के शरीर के समान कठोर और अंदर से साधु के समान कोमल है। मतलब दृढ़ पुरुष में आपको लिखना है नायक जवाहरलाल नेहरू कठिनाइयों के धैर्य धारण करने की की अद्भुत क्षमता और ऊपर से सैनिक के शरीर में के समान कठोर और अंदर से साधु के समान कोमल है, दृढ़ पुरुष में लिखना है। और अगली हेडिंग में लिखना है गौरवमय अतीत के वास्तविक अधिकारी। ये मेन है, आपको ये आखिरी में जरूर ही जरूर लिखना है, गौरवमय अतीत के वास्तविक। ये जो नहीं लिखोगे अधिकारी मतलब इसमें नहीं लिखोगे तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे, नंबर काट दिए जाएंगे। और ये इसको मतलब ज़्यादा हाईलाइट कर देना है। इसमें क्या लिखना है, इसमें लिखना है प्रस्तुत खंड काव्य में नेहरू के अतीत के गौरव के सच्चे अधिकारी के रूप में चित्रित किया है। मतलब प्रस्तुत खंड काव्य में नेहरू के अतीत के गौरव में सच्चे अधिकारी के रूप में चित्रित किया है। इतना मतलब गौरव में अतीत के वास्तविक अधिकारी यहाँ पर ऐड कर दें अच्छी तरीके से इसी प्रकार से। उसके बाद में नेहरू जी लोकनायक व युगतार युगावतार हैं, जिनमें अहिंसा, सत्य, मानव प्रेम, करुणा, विश्व बंधुत्व, शौर्य, स्वाभिमान और आदि गुण विद्यमान हैं। वे भारत की आत्मा हैं। इस प्रकार से आपको लिखना है सेम। अब बताऊंगा आप लोग कि कौन-कौन से जिले में ये आता है।
यह खंड।
काव्य कानपुर, प्रतापगढ़, मिर्जापुर, ललितपुर, रामपुर, गोंडा आदि जिलों के लिए है। आप लोग जो कानपुर से हैं या प्रतापगढ़ से हैं या मिर्जापुर से हैं या ललितपुर से हैं या रामपुर से हैं या गोंडा जिले से, इसमें से आप लोग किसी भी जो जिले से हैं तो आप लोग ज्योति जवाहर खंड काव्य ही याद करें और बाकी सभी होते हैं ये इतने सारे, आपको कोई नहीं याद करना है, केवल यही खंडकाव्य याद करना है। ये वाले जितने हैं मुक्तिदूत या कोई भी हो, केवल आपको ज्योति जवाहर जो आपके जिले में आधारित हो वही याद करें। इनमें ज़्यादा हैं देख लो, ये कोई नहीं आपके में है, जो केवल एक है जो होगा, या मेवाड़ मुकुट या आपके ज़िले में होगा, या जय सुभाष होगा, मातृभूमि होगा, या करमवीर भरत, कोई भी हो, अपने अपने ज़िले पर आधारित खंडकाव्य ही पढ़ना है आप लोगों।
चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, जिससे।